Is Beijing going under?
क्या बीजिंग लॉकडाउन में जा रहा है? अमेरिका प्रशांत क्षेत्र में सैन्य कार्रवाई से इनकार नहीं करेगा और एक आतंकवादी हमला चीनी नागरिकों को निशाना बनाता है। इस सप्ताह के चीन समाचारों की सुर्खियों में और भी बहुत कुछ। बिना सेंसर किए चीन में आपका स्वागत है, मैं क्रिस चैपल हूँ। प्रत्येक दिन जो बीत जाता है, यह अधिक से अधिक संभावना है कि बीजिंग किसी प्रकार के कोविड लॉकडाउन में जा रहा है। आज रात चीनी अधिकारियों ने बीजिंग में बड़े पैमाने पर कोविड परीक्षण का आदेश दिया। लगभग 20 मिलियन लोग इस सप्ताह परीक्षण के तीन दौर। अधिकारियों का कहना है कि इसका प्रकोप लगभग 140 मामलों में है। चीनी राजधानी में अधिकारियों ने नवीनतम प्रकोप पर मुहर लगाने के लिए दौड़ लगाई और एक महीने से अधिक समय से शंघाई को घेरने वाले दुर्बल शहर व्यापी तालाबंदी को टालें। शंघाई के निवासियों को अपनी बुनियादी जरूरतों को पूरा करने के लिए संघर्ष करते देख बीजिंग में लोग खाद्य आपूर्ति पर स्टॉक कर रहे थे। यह वास्तव में शंघाई में काम नहीं करता था। हालाँकि चीनी कम्युनिस्ट पार्टी जो संदेश दे रही है, वो यह है कि शंघाई अभी पर्याप्त तेजी से बंद नहीं हुआ है। यदि उन्होंने ऐसा जल्द ही किया होता तो वे ओमिक्रॉन पर मुहर लगा सकते थे और जल्दी से वापस सामान्य हो सकते थे। इसलिए बीजिंग चीन की शून्य कोविड नीति की असली परीक्षा होने जा रहा है। शंघाई ने गड़बड़ कर दी, इसलिए उनकी गिनती नहीं है। मैं देख रहा हूं कि चीनी शासन यहाँ क्या कर रहा है। यह स्पष्ट नहीं है कि बीजिंग के लोग इस पर विश्वास करते हैं या नहीं। बीजिंग में पहले से ही दहशत फैलाने वाले वीडियो सामने आ रहे हैं। शंघाई ने यह स्पष्ट कर दिया है कि अगर लॉकडाउन के तहत आपके पास भोजन तक पहुंच है तो अधिकारियों को परवाह नहीं है। वास्तव में कम्युनिस्ट पार्टी के अधिकांश इतिहास ने दिखाया है कि यदि आपके पास भोजन तक पहुंच है तो अधिकारियों को परवाह नहीं है। लेकिन मुझे क्रेडिट देना होगा जहां क्रेडिट देय है। चीनी राज्य द्वारा संचालित मीडिया के एक रिपोर्टर ने वास्तव में एक स्पष्ट ट्वीट किया जिसमें उसे लॉकडाउन होने की स्थिति में भोजन का स्टॉक करते हुए और खाली अलमारियों को दिखाते हुए दिखाया गया था, जिसे उसने हटा दिया और अगले दिन अलमारियों पर भोजन के भार की एक तस्वीर के साथ बदल दिया। ज्यादा सोचने की जरूरत नहीं है। सोचते भी क्यों हैं? बहुत अधिक सोचने से भूख बढ़ती है और वे अभी ऐसा नहीं करना चाहेंगे। यह चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के प्रचार की एक बड़ी विफलता है। चीनी शासन ने उनके कोविड प्रतिक्रिया के एक विजयी आख्यान को आगे बढ़ाया, जो कहता है कि केवल चीनी सरकार में वायरस का सामना करने और वापस पकड़ने की इच्छाशक्ति थी। अगर वे वास्तव में वायरस को रोक सकते थे, तो शायद उन्हें 2019 में ऐसा करना चाहिए था। शंघाई में स्थिति कितनी खराब है, इस बारे में अधिक जानने के लिए इस सप्ताह के एपिसोड को देखें। शंघाई लॉकडाउन वीडियो चीन आपको देखना नहीं चाहता। चीन की शून्य कोविड नीति के मानव टोल के अलावा यह चीन की अर्थव्यवस्था को भी कुचल रहा है।
इससे यह भी पता चलता है कि चीन का टीकाकरण अभियान कितना खराब था। चीन के कई बुजुर्ग असंबद्ध रहते हैं और अन्य चीनी वैक्सीन का उपयोग कर रहे हैं जो शुरू में बहुत प्रभावी नहीं है। जितने अन्य देशों ने उनका इस्तेमाल किया, उन्हें पता चला। मुश्किल रास्ता। यह तब होता है जब आप चीन से खरीदते हैं, बजाय इसके कि हर देशभक्त अमेरिकी को क्या करना चाहिए, मैक्सिको से चीजें खरीदना। और अब Beijing में बड़े पैमाने पर परीक्षण अभियान है। यह वैक्सीन बूस्टर अभियान के कर्मचारियों को पुनर्निर्देशित करता है। यह सब चीनी नेता शी जिनपिंग कॉर्नर बॉक्स के लिए बुरी खबर है। खैर, मेरा मतलब है कि यह सभी के लिए बुरी खबर है। लेकिन शी ने शून्य कोविड नीति पर अपनी वैधता दांव पर लगा दी है। और इस साल शी बाकी पार्टी को चीन के नेता के रूप में उन्हें और पाँच साल देने के लिए मनाने की कोशिश करेंगे। उन उम्मीदों पर पानी फिर सकता है। और उसके लिए धन्यवाद, उन अलमारियों पर बहुत जगह है। लॉकडाउन के बारे में अधिक जानकारी के लिए चाइनीज अनसेंसर्ड को ट्विटर, इंस्टाग्राम, फेसबुक और हाँ, यहाँ तक ट्रुथ सोशल पर फॉलो करना सुनिश्चित करें। लिंक नीचे है। और ब्रेक के बाद सामने आ रहा है, अमेरिका चीन से लड़ने के लिए प्रशांत क्षेत्र में सैन्य कार्रवाई पर विचार करता है। वापसी पर स्वागत है। हम कवर कर रहे हैं कि कैसे चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने सोलोमन द्वीप समूह के साथ एक सुरक्षा समझौते पर हस्ताक्षर किए। यह अनिवार्य रूप से ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के दरवाजे पर है और चीन भी गुपचुप तरीके से वहां सैन्य अड्डा बनाना चाहता है। हालांकि निष्पक्ष होने के लिए चीन शायद हर जगह सैन्य ठिकाने बनाना चाहता है। अभी अपनी सीट के नीचे चेक करें। हाँ, चीनी सैन्य अड्डा। और अब अमेरिका का कहना है कि अगर चीन वहां आधार स्थापित करता है तो वह सैन्य कार्रवाई से इनकार नहीं करेगा। यह प्रशांत क्षेत्र में सबसे वरिष्ठ अमेरिकी अधिकारी के अनुसार है। ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन ने भी सोलोमन द्वीप पर एक चीनी सैन्य अड्डे को लाल रेखा कहा है। अब जबकि सोलोमन द्वीप में चीनी सैन्य अड्डे के खतरे को गंभीरता से लेना अच्छा है, मैं मदद नहीं कर सकता लेकिन निराश महसूस करता हूं। लेकिन अगर अमेरिका पहले से अधिक सक्रिय होता तो चीनी कम्युनिस्ट पार्टी को वहां अपना प्रभाव बढ़ाने का अवसर कभी नहीं मिलता। हमें चीनी बेस के खिलाफ सैन्य कार्रवाई करने के बारे में बात नहीं करनी चाहिए। लेकिन अब इसे लेकर हर कोई बौखला रहा है, यहां तक जापान ने भी सोलोमन द्वीप में अपना दूत भेजा है। लेकिन कम से कम अमेरिका अब कार्रवाई कर रहा है। यह ट्रंप प्रशासन के तहत शुरू हुआ। उनके प्रशासन ने प्रशांत द्वीप राष्ट्रों में अधिक उच्च स्तरीय राजनयिक दौरे भेजे, जिसका समापन माइक्रोनेशियन राष्ट्रों के तीन नेताओं के साथ एक बैठक में हुआ। हालांकि लोवी इंस्टीट्यूट का कहना है, ट्रंप प्रशासन की गति के साथ इस क्षेत्र के लिए अमेरिकी प्रतिबद्धता धीमी रही है, जो जो बिडेन के पहले वर्ष में पूरी तरह से ठप हो गई है। लेकिन अब बाइडेन प्रशासन आखिरकार एक बार फिर प्रशांत को प्राथमिकता देता नजर आ रहा है। Corner box Biden, America Papua New Guinea के साथ सुरक्षा संबंध मजबूत करने पर काम कर रहा है।
जैसा कि आप देख सकते हैं कि यह बहुत ही रणनीतिक स्थिति में है। लेकिन अमेरिका को अभी लंबा सफर तय करना है। चीनी कम्युनिस्ट पार्टी ने प्रशांत द्वीपों में अपने प्रभाव का विस्तार करते हुए वर्षों बिताए हैं। यदि अमेरिका और उसके सहयोगी इसका सफलतापूर्वक मुकाबला करना चाहते हैं तो वह कुछ वास्तविक अनुवर्ती कार्रवाई करने जा रहा है। कुछ ऐसा जो हम वास्तव में महान हैं। और ब्रेक के बाद सामने आकर आतंकवादी चीनी नागरिकों को निशाना बनाते हैं। वापसी पर स्वागत है। पाकिस्तान में एक आत्मघाती हमले में तीन चीनी शिक्षक और एक पाकिस्तानी ड्राइवर की मौत हो गई। तीन चीनी नागरिक एक स्थानीय कन्फ्यूशियस संस्थान में शिक्षक थे। उन्हें मारने वाले आतंकवादी समूह देश में चीनी निवेश का विरोध करते हुए कहते हैं कि स्थानीय लोगों को फायदा नहीं होता है। पाकिस्तान में चीन का भारी निवेश है। वास्तव में आतंकवादी बमबारी के मद्देनजर पाकिस्तानी प्रधानमंत्री ने इस्लामाबाद में चीनी दूतावास में एक व्यक्तिगत यात्रा की, अधिकारियों से मुलाकात की। एक दुर्लभ कदम में उन्होंने उन्हें एक हस्तलिखित पत्र भी भेंट किया, जिसमें उनकी सरकार की पाकिस्तानी धरती से सभी आतंकवादियों और आतंकवादियों को खत्म करने की प्रतिबद्धता की पुष्टि की गई थी। इसके अलावा, अगर आप उस मिट्टी में करीब से देखते हैं, हाँ, एक और चीनी सैन्य अड्डा, वे हर जगह पॉप अप कर रहे हैं। चीन एक बार फिर रूस के साथ अपने संबंधों की पुष्टि करते हुए कह रहा है कि इसकी कोई सीमा नहीं है। यार, मुझे पुराने दिनों की याद आती है जब नो लिमिट एक रैप लेबल था और कोई यह नहीं कहता था, हम आपके युद्ध अपराधों से शांत हैं। हालाँकि रूस पर पश्चिमी प्रतिबंधों का संबंध चीनी कम्युनिस्ट पार्टी से है। वे पहले ही प्रभावित कर चुके हैं कि चीन रूस से तेल कैसे खरीदता है। चीन के विदेश मंत्रालय के एक बयान में कहा गया है कि चीन हमेशा की तरह रूस के साथ रणनीतिक सहयोग को मजबूत करेगा, दोनों पक्षों के सामान्य हितों की रक्षा करेगा और नए प्रकार के अंतर्राष्ट्रीय संबंधों और समुदाय के साथ के निर्माण को बढ़ावा देगा। मानव जाति के लिए एक साझा भविष्य, रूस और चीन का मानव जाति के लिए साझा भविष्य। यह इसके जैसा है एक बेहद हॉट लड़की के साथ डेट पर जाना और उसके लाल झंडों में होना। चीन निर्वासित तिब्बती सरकार के नेता के साथ मुलाकात के लिए शीर्ष चेक राजनयिक की आलोचना कर रहा है। अब मेरा मतलब यह नहीं है कि उसने चेक राजनयिक को शारीरिक रूप से पटक दिया। कहानियों को अधिक रोचक बनाने के लिए मीडिया कभी-कभी वाक्यांशों की एक बारी का उपयोग करना पसंद करता है, जैसे जब चीन ताइवान जलडमरूमध्य से युद्धपोत भेजने के लिए अमेरिका की खिंचाई करता है। हर हेडलाइन में स्लैम क्यों होता है? हो सकता है कि समाचार साइटों को पूर्व पहलवानों को पत्रकारों के रूप में भर्ती करना बंद कर देना चाहिए, या कम से कम उन्हें एक थिसॉरस प्राप्त करें। किसी भी तरह से इसे अंकित मूल्य पर न लें, ठीक वैसे ही जैसे आपको चीनी कम्युनिस्ट पार्टी की किसी भी बात को अंकित मूल्य पर नहीं लेना चाहिए। आप जानते हैं कि चीन ने अपने जलवायु वादों का सम्मान करने का वादा कैसे किया है? यह ब्रिटेन में चीनी राजदूत द्वारा लिखा गया था, इसलिए सम्मान की वर्तनी गलत है। लेकिन इसमें केवल यही गलत नहीं है। इससे भी महत्वपूर्ण बात यह है कि यह कोयले पर चीन की निर्भरता का उल्लेख करने से बचता है, जो निश्चित रूप से नहीं होगा, क्योंकि चीन अब कोयले को प्रचारित कर रहा है।
वास्तव में, चीन कोयले से चलने वाले बिजली संयंत्रों का निर्माण उस दर से कर रहा है जो दुनिया के बाकी हिस्सों को संयुक्त रूप से पछाड़ देता है। मूल रूप से चीन की अर्थव्यवस्था को उनकी पागल कोविड नीतियों से झटका लगा है। इसलिए चीन का सेंट्रल बैंक फिर से अपनी मुद्रा में हेराफेरी कर रहा है। और क्यों शासन सस्ती कोयला ऊर्जा को आगे बढ़ाकर अर्थव्यवस्था को बढ़ावा देने की कोशिश कर रहा है। इसलिए चाहे वो कोविड हो या कोयला, चीन वास्तव में नहीं चाहता कि हम आसानी से सांस लें। अब मैं इसे ब्लैक ह्यूमर कहता हूँ। एफबीआई निदेशक क्रिस्टोफर रे ने 60 मिनट पर जाकर चेतावनी दी कि यूक्रेन पर आक्रमण के बावजूद रूस से भी बड़ा खतरा है। प्रतीक खुफिया में क्या रूस से ज्यादा आपको कोई चिंता है? आतंकवाद विरोधी दृष्टिकोण से एक देश के रूप में हमारे सामने सबसे बड़ा खतरा पीपुल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना और विशेष रूप से चीनी कम्युनिस्ट पार्टी से है। विशेष रूप से रे ने अमेरिकी बौद्धिक संपदा और व्यक्तिगत डेटा को चुराने के लिए चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के व्यापक प्रयासों को रेखांकित किया। उनके पास संयुक्त रूप से हर दूसरे प्रमुख राष्ट्र की तुलना में एक बड़ा हैकिंग कार्यक्रम है। उन्होंने संयुक्त रूप से प्रत्येक राष्ट्र की तुलना में अमेरिका की व्यक्तिगत जानकारी और कॉर्पोरेट डेटा की अधिक चोरी की है। रे इससे पहले भी ऐसी ही बातें कह चुके हैं और यह मूल्यवान है। हमें चाहिए कि अमेरिकी अधिकारी चीनी कम्युनिस्ट पार्टी के बारे में जोर जोर से अलार्म बजाएं। इस तरह आपके औसत अमेरिकी को पता चल जाएगा कि कोई समस्या है और संकेत है कि संदेश निकल रहा है। वैश्विक डेटा फर्म मॉर्निंग कंसल्ट के एक नए सर्वेक्षण के अनुसार अधिकांश अमेरिकी विश्वास करते हैं कि चीन पर शुल्क लगाना अमेरिकी उद्योगों और अमेरिकी श्रमिकों की रक्षा करने का एक प्रभावी तरीका है। यह विश्वास पार्टी लाइनों में काफी सुसंगत था। छिहत्तर प्रतिशत रिपब्लिकन, इकहत्तर प्रतिशत डेमोक्रेट और सत्तर प्रतिशत निर्दलीय। सर्वेक्षण में यह भी पाया गया कि अधिकांश अमेरिकी उन उम्मीदवारों को वोट देंगे जो चीन की नीतियों पर सख्त समर्थन करते हैं। इसलिए किसी भी भाग्य के साथ हम उस तरह की चीन नीति से एक बड़ा बदलाव देखने जा रहे हैं जिसने दशकों से अमेरिकी राजनीति को त्रस्त किया है। चलो बस आशा करते हैं कि चीन के राजनेताओं पर इन सभी शक्तियों को चीन में बने अपने बम्पर स्टिकर न मिले। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार प्रमुख के शिनजियांग जाने की तैयारी में संयुक्त राष्ट्र का एक दल चीन पहुंच गया है। हाँ, यह यात्रा की तैयारी के लिए एक यात्रा है। खैर, पहले उन्हें बिल्कुल क्वारंटाइन करना होगा। लेकिन उनके संगरोध के बाद मुझे यकीन है कि वे चीजों को काम करने में सक्षम होंगे ताकि संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार प्रमुख झिंजियांग के सभी खुश उइगरों के लिए सभी व्यावसायिक प्रशिक्षण स्कूलों की एक सार्थक परीक्षा आयोजित कर सकें। दास श्रम कपास, वह क्या है? उइगरों को कपास चुनना पसंद है और हम आपके सहयोग के बिना यह शो नहीं बना सकते। इसलिए क्राउड फंडिंग प्लेटफॉर्म पेट्रियन या स्थानीय लोगों पर हमारे विशेष सोशल मीडिया समुदाय में योगदान करने वाले सभी लोगों के लिए धन्यवाद के रूप में हम आपके एक प्रश्न का उत्तर देंगे।
आज का प्रश्न पेट्रियन पर एलेक्स एक्सआर से आता है, क्या आपने कभी अपनी सामग्री को फ्लोट प्लेन या क्यूरियोसिटी स्ट्रीम नेबुला पर डालने के बारे में सोचा है? हे एलेक्स, पूछने के लिए धन्यवाद। वर्तमान में हमारे पास उन प्लेटफार्मों पर हमारी सामग्री नहीं है, लेकिन चूंकि YouTube ने हमारे कुछ एपिसोड हटा दिए हैं, इसलिए हम बैकअप लेना पसंद करते हैं। वर्तमान में YouTube के अलावा आप हमारे पूरे एपिसोड ओडिसी पर देख सकते हैं। ओडिसी ने इस शानदार ग्राफिक को तब भी बनाया जब हमने उनके प्लेटफॉर्म पर लॉन्च किया, लेकिन वो सब नहीं है। आप हमें रंबल पर भी देख सकते हैं। मैं उन चैनलों के लिंक नीचे रखूंगा। यदि आप स्थानीय लोगों पर हमारे विशेष सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर समर्थक हैं, तो आप पूर्ण एपिसोड विज्ञापन मुक्त भी देख सकते हैं। अगर YouTube सेंसरशिप कभी भी खराब हो जाती है, तो हम हमेशा शो की सुरक्षा के तरीकों की तलाश में रहते हैं। वैसे एलोन मस्क द्वारा ट्विटर खरीदने का एपिसोड और इसका चीन से क्या संबंध है, कल आने वाला है। आपके प्रश्न और आपके समर्थन के लिए धन्यवाद एलेक्स। एलेक्स की तरह बने और क्राउडफंडिंग वेबसाइट पेट्रियन के माध्यम से चीन को बिना सेंसर किए समर्थन करें। इस शो के लिए हमारे द्वारा फंडिंग का यही मुख्य तरीका है, क्योंकि हमारी बहुत सी सामग्री YouTube द्वारा विमुद्रीकृत हो जाती है। और जब आप हमारा समर्थन करते हैं तो आप हमसे ऐसे सवाल भी पूछ सकते हैं जिनका जवाब हम शो में दे सकते हैं। तो इसे जांचें, लिंक नीचे है। एक बार फिर मैं क्रिस चैपल हूं, अगली बार मिलते हैं।